तुम मुझे एक बात बताओ ये जो वक्त गुजर रहा है बहुत तेजी से गुजर रहा है हर एक दिन हर एक पल हर एक घड़ी तुम कुछ करो तो भी और कुछ ना करो तो भी ये वक्त गुजर जाएगा नजाने कितने साल हो गए तुम कितने साल के हो ये बात तुम भी जानते हो जिन्दगी में काम्याबी कितना बड़ा रोल अदा करती है उतना ही जितना तुम्हारे खाने में नमक जितना ही तुम्हें इसे बैलेंस बना के रखोगे खाना उतना ही लजीज बनेगा जिन्दगी बे रंग है, बे स्वाद है, काम्याबी के बिना, सफलता के बिना और ये बात किसी के समझाने से जिन्दगी में किसी को समझ में नहीं आती है तब तक जब तक कि खुद के उसके उपर ना गुजरे सवाल आप खुछ से करो कि जिन्दरी को बेश्वाद क्यों बनाना जो चीजे सच में आपको कोई value नहीं दे रही है जिस काम का कोई मतलब ही नहीं है उसमें वक्त को क्यों लगाना आपके पास और भी जरूरी चीजे है करने के लिए जो सायद आपके लिए बहुत ज्यादा important है आप उस पे क्यों नहीं ध्यान देते आप क्यों हमेशा ignore करते हो जो जरूरी नहीं उसके पीछे क्यों मन लगता है आपका क्या आप खुद को समझा भी नहीं सकते क्या आप खुद को डाट भी नहीं सकते कि नहीं ये काम सही नहीं है मैं नहीं करूंगा क्यों क्या आपके अंदर इतनी हिम्मत भी नहीं कि आप अपना एम खुद को बता सको आपका goal क्या है इस बात को हमेशा याद दिला सको क्या जिंदगी में इतनी बीज़े मेधारी नहीं बनती कि क्या आप खुद के लिए अपने उपर कोई action, कोई act, कोई कानून नहीं बना सकते कि जो गलत है वो गलत है, जो सही है वो हर हाल में करनी है, वो हर हाल में सही है आपको सोचना पड़ेगा इसके बारे में, क्योंकि मैंने starting में ही बोला था कि वक्त निकला जा रहा है, मैं हमेशा कहता हूँ और आज फिर बोलूँगा कि आज से ही कल है और कल से ही आपके दुनिया, आज जो आप करोगे, कल आपको वहीं मिलेगा और इस चीज में जिम्यदार आप खुद होंगे